जी नमस्कार, मैं AIIMS DELHI से रवि कुमार गुप्ता आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ आपके अपने Skeleton nursing के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। तो आई होप सभी आप अच्छे होंगे, आपकी तैयारियाँ बहुत अच्छी चल रही होंगी। तो आज की जो क्लास में हम बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे जो कि बहुत महत्वपूर्ण होने वाले हैं आपके एग्जाम की दृष्टि से, आपके cho एग्जाम्स के रिगार्डिंग, आपके DSSB के रिगार्डिंग, esic के रिगार्डिंग, obg के क्वेश्चंस होने वाले हैं आज की क्लास में। और obg is the most important subject होती है, वहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, तो उन सब के बारे में हम डिस्कस करेंगे। चलिए पहला क्वेश्चन का आंसर आप करेंगे। क्वेश्चन को समझना है, पढ़ना है अच्छे से, कंसंट्रेशन होकर पढ़ना है, क्वेश्चन क्या कह रहा है और हम क्या कह रहे हैं, ठीक है। ऑप्शंस में क्या-क्या चीज़ें दी हुई हैं। सबसे पहला मेथड होगा एलिमिनेशन मेथड। अगर आपको क्वेश्चन आता है तो अगर, अ, तो एकदम टिक करना है, अगर नहीं आता है तो आपको एलिमिनेशन मेथड यूज करना है। ध्यान से समझना है, अगर समझ में नहीं आए तो वापस आप कमेंट कर सकते हो। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, रिलैक्स होकर बैठ जाइए। सबसे पहला क्वेश्चन, तो excessive duration of uterine contractions during the labour, कि भैया ये कह रहा है कि एक्सेसिव का मतलब होता है ज्यादा से ज्यादा, ठीक है। और दूसरी बात कर रहा है कि ड्यूरेशन ऑफ यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शंस, कि यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शंस का ड्यूरेशन बढ़ चुका है, तो भैया लेबर इज कॉल्ड इस टर्म एज, बताएँगे फटाफट से कि यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शंस का जो, अ, हम कह सकते हैं ड्यूरेशन है वो बढ़ चुका है, और बढ़ने के साथ साथ क्या हो गया है, लेबर के साथ साथ, अ, उस टर्म को हम क्या कहेंगे, ये क्वेश्चन पूछा गया है। फटाफट से आंसर करेंगे इस बात का, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। आई थिंक सभी को आता होगा ये क्वेश्चन की इस क्वेश्चन का टर्मिनोलॉजी क्या होने वाली है कि सर हाइपरटोनिया क्या होता है, कि सर हाइपरटोनिया होगा या हम कह सकते हैं ओलिगो, अ, सिस्टोल होगा या पॉलीसिस्टोल होगा या फिर हम कह सकते हैं यूटेराइन इनर्शिया होने वाला है। देखो मैं आपको कुछ चीज़ों के बारे में बताता हूँ। सबसे पहली बात करते हैं कि इस क्वेश्चन का जो आंसर जाने वाला है कि अगर ड्यूरेशन बढ़ता है तो उसको बोलते हैं हाइपरटोनिया। हाइपरटोनिया क्यों बोला? क्योंकि इसकी टोन बढ़ रही है, क्योंकि हाइपरटोनिया का मतलब, हाइपर का मतलब होता है ज्यादा और टोन का मतलब होता है कि उसकी टोनिसिटी या कॉन्ट्रैक्शंस का बढ़ जाना, ड्यूरेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्शंस से बढ़ जाना क्या कहलाता है, हाइपरटोनिया कहलाता है। आगे बात समझ में। अब मैं आपसे बात करता हूं कि सर ओलिगोसिस्टोल और पॉलीसिस्टोल क्या होता है। इससे पहले आपको समझना है कि यूटेराइन जो कॉन्ट्रैक्शंस होते हैं वो क्या होते हैं, कि सर यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शंस जो होते हैं वो नॉर्मल अवस्था में हम क्या कहेंगे कि सर इन नॉर्मल की बात करें कि सर नॉर्मल यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शंस कितने होते हैं कि sir 3 to 5 contractions in 10 minutes होनी चाहिए। ये तो बात होती है सर नॉर्मल की कि सर 3 से 5 कॉन्ट्रैक्शंस कितने, अ, कितने मिनट के अंदर आनी चाहिए कि सर 30, अ, हमारे 10 मिनट के अंदर आनी चाहिए। और ड्यूरेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्शन क्या होता है कि सर ड्यूरेशन की अगर मैं आपसे बात करूं तो 30 से 40 सेकंड का जो टाइम होता है इतने तक ही आपको क्या रहने चाहिए, कॉन्ट्रैक्शंस का रहना चाहिए। अगर ये ड्यूरेशन बढ़ता है तो उसको बोलते हैं हाइपरटोनिया।
अगर मैं इसकी बात करता हूं कि अगर ये जो कॉन्ट्रैक्शंस हैं वो 60 सेकंड से ज्यादा बढ़ते हैं तो उसको कहते हैं हाइपरटोनिया। क्या कहते हैं बच्चों कि सर उसको कहते हैं हाइपरटोनिया। अगर मैं आपसे बात करूं कि सर लेस देन 30 सेकंड अगर ये आते हैं या फिर 20 सेकंड भी मानते हैं किसी किसी बुक के अंदर, मैं आपसे कहूंगा कि अगर 30 सेकंड से कम होते हैं तो इसको बोलते हैं हाइपोटोनिया। क्या मेरी बात समझ में आई? हाइपर हाइपोटोनिया और हाइपरटोनिया की बात समझ में आ गई है। अगर मैं आपसे कहूं कि सर ये मोर देन 90 सेकंड से ज्यादा आते हैं, कि सर ये अगर मोर देन 90 सेकंड से आते हैं ज्यादा, तो आप इसको कहेंगे यूटेराइन टिटेनी। क्या कहेंगे प्यारे बच्चों? यूटेराइन टिटेनी। क्या मेरी बात समझ में आ गई है? मैंने आपको क्लियर क्लियर चीज़ों में, क्लियर क्लियर भाषा में ये चीज़ें बताई हैं। मैंने आपसे कहा है कि सर नॉर्मल अगर यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शंस की बात करते हैं, अगर नॉर्मल कॉन्ट्रैक्शंस की बात करते हैं तो कितने होते हैं? अगर 3 से 5 कॉन्ट्रैक्शंस होते हैं इन 10 मिनट्स, 10 मिनट्स के अंदर 3 से 5 कॉन्ट्रैक्शंस आते हैं तो वो सफिशिएंट है, नॉर्मल है। अगर आपसे एक ही एक ही वर्ड में या फिर एक ही वर्ड में आपसे क्वेश्चन पूछें तो 3 कॉन्ट्रैक्शंस इन 10 मिनट्स। अगर आपसे क्वेश्चन रेंज में अगर नहीं पूछा गया है तो आपको 3 कॉन्ट्रैक्शंस बताने हैं। आगे बात समझ में। ड्यूरेशन की मैं बात करूं तो 30 से 40 सेकंड का एक ड्यूरेशन होता है। अगर मैं आपसे और भी आगे बात करूं कि सर 60 सेकंड से अगर ज्यादा देखने को मिलता है तो उसको बोलते हैं हाइपरटोनिया। आगे बात समझ में। और हाइपोटोनिया किसे कहा है सर? सर लेस देन तीस सेकंड से कम अगर देखने को मिलता है तो उसको हाइपोटोनिया कहते हैं। आगे बात समझ में कि सर हाइपर हम कह सकते हैं यूटेराइन टिटेनी किसे कहते हैं? तो यूटेराइन टिटेनी का मतलब होता है कि सर मोर देन 90 सेकंड से अगर ज्यादा देखने को मिलता है तो उसको कहते हैं यूटेराइन टिटेनी। क्या मेरी बात आप तक पहुंच गई है, समझ में आ गई है? बहुत बढ़िया। कि सर ओलिगोसिस्टोल का मतलब क्या है? कि सर ओलिगोसिस्टोल का मतलब होता है यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शंस का कम होना। समझ में आई बात? ड्यूरेशन की बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पे हम, यहाँ पे हम ड्यूरेशन की बात नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे हम 3 से 5 जो कॉन्ट्रैक्शंस आपको नॉर्मल देखने को मिल रहे हैं उससे भी कम देखने को मिलते हैं, उससे कहते हैं ओलिगो, या फिर हम कह सकते हैं less than 3 contractions contractions in 10 minute आपको देखने को मिलते हैं। अगर 10 मिनट के अंदर आपको 3 से भी कॉन्ट्रैक्शंस कम देखने को मिलते हैं उसको कहते हैं ओलिगोसिस्टोल, कि हमारा जो यूट्रस है वो कम कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है। ठीक है, अगर मैं आपसे यही बात करता हूं कि सर पॉलीसिस्टोल किसे कहेंगे, तो सर पॉलीसिस्टोल हम उसे कहेंगे, पॉलीसिस्टोल हम किसे कहेंगे प्यारे बच्चों, तो हम कहेंगे कि सर 6 से ज्यादा आपको देखने को मिल रहा है, या फिर हम कह सकते हैं 6 कॉन्ट्रैक्शंस या फिर 6 से ज्यादा आपको देखने को मिलते हैं तो <clears throat> इन 10 मिनट्स, तो आपको कह देना है कि सर पॉलीसिस्टोल हम उसे कहते हैं। क्या मेरी बात आपको समझ में आ रही है? मैं दोनों बातों का आपको मतलब समझा चुका हूं कि हाइपरटोनिया, टोन का ज्यादा हो जाना, टोन का ज्यादा हो जाना, कॉन्ट्रैक्शंस का ज्यादा देर तक रह जाना टोनिसिटी कहलाती है। अगर कॉन्ट्रैक्शंस का कम हो जाना सिस्टोल कहलाता है। आगे बात समझ में कि सर यूटेराइन इनर्शिया बता दीजिए, यूटेराइन इनर्शिया क्या होता है? देखो मैं आपसे कुछ यहाँ पे बातें और कर लेता हूँ। चलिए कि सर यहाँ पे यूटेराइन इनर्शिया की बात कर लेते हैं। क्या आपको नॉर्मल फिनोमेना पता है कि सर नॉर्मल जो कंडीशन होती है कि हमारा एक फीमेल है, कि एक फीमेल है, उसने उसको प्रेगनेंसी हुई है कि उसने क्या किया, उसने प्रेगनेंसी कंसीव करी है, उसका नॉर्मल डिलीवरी हो गई है। अब नॉर्मल डिलीवरी के बाद क्या होता है प्यारे बच्चों कि जो यूट्रस होता है वो अपनी कम बैक स्थिति में आ जाता है। यूट्रस का साइज मैंने आपको बता रखा है, यूट्रस के साइज के बारे में आप सभी को पता होगा, वेट के बारे में आपको पता होगा <clears throat> कि यूट्रस का जो आ, हम कहते हैं इसकी साइज जैसे जैसे बच्चा बड़ा होगा यूट्रस का साइज भी बढ़ता जाएगा। नॉर्मल प्रेगनेंसी की बात कर रहा हूँ मैं आपसे कि जैसे एक फीमेल है, फीमेल का यूट्रस इतना है, तो अगर हम बात करते हैं इतना है, तो अगर जैसे प्रेगनेंसी होगी, प्रेगनेंस होगी तो इतना हो जाएगा, और जो टर्म प्रेगनेंसी पे आएगी तो वो इतना बड़ा यूट्रस हो जाएगा। अब क्या होगा कि बच्चा जो है डिलीवर हो चुका है, फीटस हमारा आ चुका है कि भैया अब फीटस आ चुका है। अब जैसे ही फीटस आता है तो उसका जो यूट्रस होता है वो अपनी स्थिति में आ जाता है, कम बैक। इसको तो हम कहते हैं इन्वॉल्यूशन, इस कंडीशन को हम कहते हैं इन्वॉल्यूशन, कि यूट्रस का अपनी स्थिति में आ जाना, वापस आ जाना डिलीवरी के बाद, उसको कहते हैं इन्वॉल्यूशन। ठीक है, अब एक होता है कि अब अगर सपोज that कि कोई आ, इस किसी फीमेल का यूट्रस इतना है, ठीक है, किसी फीमेल का यूट्रस नॉर्मल इतना है, उसने प्रेगनेंसी हुई, ठीक है, इतना बड़ा हो गया, टर्म आया, टर्म पे इतना बड़ा हो गया, उसके बाद उसने अपने बच्चे को जन्म दिया, उसने अपने बच्चे को जन्म दिया और वो यूट्रस इतना ही रह गया, वो यूट्रस जो है वो इतना का इतना ही रह गया, या फिर हम कह सकते हैं कि यूट्रस अपनी जगह पे नहीं आया है, अपनी जगह पे नहीं आया है, या फिर उससे बड़ा थोड़ा सा रह गया है, उस कंडीशन को कहते हैं सब इन्वॉल्यूशन। क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? मैंने आपको कहा कि सर इन्वॉल्यूशन क्या होता है, सब इन्वॉल्यूशन क्या होता है, आगे बात समझ में। और इन्वॉल्यूशन को और सब इन्वॉल्यूशन को ही हम कहते हैं यूटेराइन इनर्शिया, यूटेराइन इनर्शिया। क्या आपको मेरी बात समझ में आ गई है? अगर किसी ने लेक्चर नहीं लिया है यूट्रस के बारे में तो प्लीज़ गो एंड वॉच, पूरा यूट्यूब पे पूरा लेक्चर हमारा पड़ा हुआ है, आप वहां जाके देख सकते हैं। आगे बात समझ में। चलिए अगले क्वेश्चन की हम बात करते हैं। ये चारों चीज़ों का मतलब आपको समझ में आ जाना चाहिए। अगर किसी को नहीं आए तो प्लीज़ वापस से देखें वीडियो को, पॉज कर करके देखें, समझ में आ जाएगी। आगे बात समझ में। हम दूसरे नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? The drug which are used to delay the preterm labour. Question को ध्यान से पढ़ना है, क्वेश्चन के अंदर लॉजिक है।
and and delivery. Question कह रहा है कि ऐसी ड्रग का नाम बताइए है जो डिले कर दे प्रीटर्म लेबर को, कि भैया लेबर हमारा कितने वीक पे होने वाला है, कि सर 28 पे, या फिर हम कह सकते हैं 31 वीक पे, 32 वीक पे। हम कह सकते हैं कुल मिला के बाद हम कह सकते हैं कि हमारा जो लेबर है या किसी फीमेल का जो लेबर है बिफोर 37 वीक हो रहा है, 37 वीक से पहले ही अगर होता है तो उसको कहते हैं, उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं प्रीटर्म लेबर। अगर 37 वीक से हो रहा है कि सपोज that किसी फीमेल का 35 वीक पे अगर किसी भी फीमेल का क्या होता है, डिलीवरी अगर होने के चांसेस होते हैं कि इसको बहुत सीवियर पेन्स हो रहे हैं तो हमें डिलीवरी करनी पड़ेगी, ठीक है। अब इसको हमें क्या करना है कि 37 वीक तक घसीटना है, 37 वीक्स तक हमें क्या करना है, इसको घसीटना है। अब घसीटना इन द सेंस कि आपको क्या करना है कि इसको लेके जाना है 37 वीक्स तक, कि अब इसको कैसे लेके जाए, अब इसको कैसे लेके जाए बताएँगे फटाफट से। क्या उसको ऐसी ड्रग देंगे कि भैया उसका काम, अ, 37 वीक्स तक चल जाए, कौन सी ड्रग देंगे बताएँगे फटाफट। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन है, आपने पढ़ा भी होगा कहीं ना कहीं, तो बताएँगे। सबसे पहली बात मैं आपसे करता हूं कि सर ऑक्सीटोसिन देंगे पेशेंट को, लेकिन भैया ऑक्सीटोसिन तो क्या करेगा, कॉन्ट्रैक्शंस कॉज करेगा। नॉर्मल अगर मैं बात करता हूं आपसे, नॉर्मल, अ, कंडीशन की मैं आपसे बात करता हूं कि हमारी जो डिलीवरी होती है वो क्यों होती है, वो क्यों, कैसे, किस हार्मोन की वजह से होती है, किस ड्रग की वजह से कॉन्ट्रैक्ट, हमारे, अ, डिलीवरी जो है, बच्चा जो है बाहर निकलना देखने को मिलता है। जनरली क्या होता है कि भैया 9 मंथ्स तक प्रोजेस्टेरोन पाया जाता है, प्रोजेस्टेरोन पाया जाता है। हमारी, अ, प्रेगनेंसी मेंटेनेंस हार्मोन कौन सा होता है, और ये क्या काम करता है कि भैया ये टोकोलाइटिक एजेंट होता है। टोकोलाइटिक एजेंट का काम होता है to prevent contractions, to prevent contractions, कि ये क्या काम करता है, कॉन्ट्रैक्शंस को प्रिवेंट करता है। कौन? Progesterone hormone. इसीलिए इसको हमने बोला है कि progesterone is the pregnancy maintaining hormone. Question आया हुआ है कि प्रेगनेंसी को मेंटेन करने वाला कौन सा हार्मोन है, तो भैया आपको बता देना है कि सर प्रोजेस्टेरोन होता है। आगे बात समझ में। अगर मैं आपसे यहाँ पे बात करता हूँ कि सर 9 महीने के बाद ऐसा क्या होता है, 9 महीने के बाद जब हम कह सकते हैं जब टर्म पे बेबी होता है तो उसका वेट बढ़ जाता है, और जब वेट बढ़ता है तो जो प्रोजेस्टेरोन हार्मोन है वो धीरे-धीरे कम होता चला जाता है। तो 9 मंथ्स पे क्या हो जाएगा, प्रोजेस्टेरोन हार्मोन जो है वो कम हो जाएगा। अब जैसे ही कम होगा तो यहाँ पे जो अपना ऑक्सीटोसिन होता है, ऑक्सीटोसिन जो होता है वो कहाँ से निकलता है, जो ऑक्सीटोसिन निकलता है वो पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से निकलता है। पता है सभी को, ऑक्सीटोसिन जब निकलेगा वहाँ से तो निकलेगा, इसका काम होता है यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शंस का, यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शंस का काम करता है। और जब भी ये यूटेराइन कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो सपोज दैट अगर कोई चीज है तो कॉन्ट्रैक्शंस करने से क्या होगा, जो प्लेसेंटा है वो सेपरेट होगा, वहां पे पेन आपको देखने को मिलेगा। जब पेन की कंप्लेन करेगी महिला तो इसका मतलब है कि इसको लेबर होने वाला है, इसको डिलीवरी होने वाली है। आगे बात समझ में। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन ये कह रहा है कि अगर आपको डिले करना है 35 वीक से 37 वीक पे लेके जाना है तो ऑक्सीटोसिन को बंद करना पड़ेगा, ऑक्सीटोसिन को बंद करना पड़ेगा। तो भैया ऑक्सीटोसिन अगर हम पेशेंट को देंगे, कौन सी ड्रग के बारे में पूछा गया है कि कौन सी ड्रग यूज करें कि उसका जो लेबर है 37 वीक्स तक चला जाए। तो अगर इस ड्रग को दे दिया तो हैंड टू हैंड डिलीवरी हो जाएगी, क्योंकि ये तो और कॉन्ट्रैक्शंस कर देगा। पहले ही क्या हो रखे हैं प्यारे बच्चों, पहले ही कॉन्ट्रैक्शंस हो रखे हैं, पेन हो रखे हैं, अगर आपने ऑक्सीटोसिन दे दिया तो इसका मतलब है कि वो और ज्यादा कॉन्ट्रैक्शंस बढ़ जाएंगे, और ज्यादा कॉन्ट्रैक्शंस बढ़ेंगे तो क्या हो जाएगा, डिलीवरी कंडक्ट हो जाएगी। तो भैया इस ड्रग को देने से खतरा है, क्यों इसको हम नहीं देंगे कि हमें तो घसीटना है डिलीवरी को। किस डायरेक्टिक्स का your role नहीं होता है। डायरेक्टिक्स का मतलब सिंपल सी बात करूं तो मैं आपको यूरिन आउटपुट के लिए देते हैं। सर प्रोस्टाग्लैंडिन्स हम नहीं दे सकते क्या? कि अगर मैं आपसे बात करूं कि ऑक्सीटोसिन और जो प्रोस्टाग्लैंडिन्स है वो एक ही नेचर के होते हैं, एक ही इनका दोनों को काम होता है। ये भी क्या करता है, कॉन्ट्रैक्शंस करवाता है। ये भी क्या करवाता है बच्चों, कॉन्ट्रैक्शंस करवाता है। तो इस ड्रग को भी हम नहीं देंगे, इस ड्रग को भी हम नहीं देंगे। मैंने आपको क्या बताया है, टोकोलाइटिक एजेंट देते हैं। टोकोलाइटिक एजेंट का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है टू प्रिवेंट यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शंस। और कौन सा होता है यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शंस, हम कह सकते हैं प्रोजेस्टेरॉन। अब जैसे ही प्रोजेस्टेरॉन होता है इसी को हम कहते हैं pregnancy maintaining hormone, pregnancy maintaining hormone, इसी को हम कहते हैं प्रेगनेंसी मेंटेनिंग हार्मोन। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, समझ में आ गया? आगे आप सभी की बात, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। What is the antidote of magnesium sulphate? ये क्वेश्चन थोड़ा सा लॉजिकल वाला है, इसको सिंपल सिंपल सी भाषा में आपको याद रखना है कि मैग्नीशियम सल्फेट जब भी हम पेशेंट को देते हैं, अगर मैग्नीशियम सल्फेट MgSO4 की बात कर रहा है, MgSO4 की अगर किसी बंदे को टॉक्सिसिटी हो जाती है, अगर किसी बंदे के अंदर सपोज दैट डॉक्टर ने बोला कि किसी को MgSO4 देना है किसी पेशेंट को, और कितना देना है कि सर वन ग्राम देना है, कितना देना है वन ग्राम, और जो आपने दे दिया उसको टू ग्राम, इसका मतलब उसके अंदर टॉक्सिसिटी हो जाएगी, भाई ज़्यादा हो जाएगा। टॉक्सिसिटी होने के कारण उसको जो उससे रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं, उससे संबंधित जो साइन सिम्टम्स होते हैं वो आपको देखने को मिलेंगे, और जब आपको देखने को मिलते हैं तो उसका एंटीडोट हम देते हैं कि उसको न्यूट्रल वो कर दे। सपोज समझ में आई बात? मैंने आपको एक चीज़ समझानी है, सिंपल सिंपल सी भाषा में आपको समझानी है, एंटीडोट का मतलब क्या होता है।
सपोज दैट आपने सब्जी बनाई, आपने घर पे सब्जी बनाई, आपने उसमें नमक ज़्यादा कर दिया, आपने उसके अंदर सब्जी बनाई और सब्जी के अंदर क्या कर दिया, नमक ज़्यादा हो गया, तो नमक को न्यूट्रलाइज करने के लिए हम क्या करते हैं, नींबू का यूज़ कर लेते हैं, दही का यूज़ कर लेते हैं कि सर उसमें नहीं न, नींबू या दही डाल दो, उससे क्या हो जाएगा, उससे क्या हो जाएगा, वो न्यूट्रल हो जाएगी, खाने लायक हो जाएगी। अब इसी चीज़ को हम न्यूट्रल करने के लिए, टॉक्सिसिटी को न्यूट्रल करने के लिए हम क्या करते हैं, उसका एंटीडोट देते हैं कि ये अगर आप काम करोगे तो क्या हो जाएगा, इसका टॉक्सिसिटी जो है वो कम हो जाएगी। तो उसका जो एंटीडोट होता है मैग्नीशियम सल्फेट का, वो कौन सा होता है प्यारे बच्चों, वो होता है कैल्शियम ग्लूकोनेट। कैल्शियम ग्लूकोनेट क्या होता है, कैल्शियम ग्लूकोनेट होता है। आगे बात समझ कि सर विटामिन के क्या होता है, सर विटामिन के भी किसी का एंटीडोट होता है, तो विटामिन के किसका एंटीडोट होता है, तो विटामिन के होता है वॉरफेरिन। वॉरफेरिन सुना है आपने, एंटी कोएगुलेशन प्रोफाइल के अंदर यूज होता है, एंटी कोएगुलेंट होता है वॉरफेरिन। उसके एंटीडोट अगर इसकी टॉक्सिसिटी हो जाती है तो हम किसका यूज करते हैं, विटामिन के का यूज करते हैं। ऑक्सीटोसिन का नहीं होता है यहाँ पे। अगर मैं आपसे हेपेरिन की बात करता हूँ तो हेपेरिन का होता है प्रोटामाइन सल्फेट। बहुत सी बार क्वेश्चंस एग्जाम के अंदर पूछे गए हैं, तो प्लीज इनको अच्छे से रट लें। मैंने आपको तीन चीजों के बारे में बताया है कि सर MgSO4 का क्या होता है कि सर हमारा कैल्शियम ग्लूकोनेट होता है, और सर विटामिन के का क्या होता है कि सर वॉरफेरिन होता है, और वॉरफेरिन का क्या होता है, विटामिन के होता है। उल्टा सीधा हो सकता है, ध्यान रखना इस चीज का। अगर मैं आपसे बात करूं कि सर विटामिन हेपेरिन का क्या होता है कि प्रोटामाइन सल्फेट होता है। आगे बात समझ में क्लियर कट बात है। Question number four, question number four क्या कहता है कि विच ऑफ द कि which of the following condition is most common cause of maternal mortality in India. समझ ध्यान रख, which of the following condition, कौन सी इसमें से नीचे दी गई कंडीशन है कि मोस्ट कॉमन है, किसका कॉज है, maternal mortality in India. Maternal mortality का मतलब समझते हो, मैटरनल का मतलब होता है मदर, और किसकी बात कर रहा है कि भाई प्रेग्नेंट मदर की बात कर रहे हैं। मॉर्टेलिटी का मतलब क्या होता है, मॉर्टेलिटी का मतलब होता है डेथ। आई बात समझ में? मैटरनल मॉर्टेलिटी की बात कर रहा है यहाँ पे, मैटरनल मॉर्टेलिटी की बात हम यहाँ पे करेंगे। और तो यहाँ पे हम जो बात करने जाएंगे वो हम मदर के डेथ के बारे में बात करेंगे कि प्रेगनेंसी में मदर की डेथ का कारण क्या हो सकता है। फटाफट से बताएंगे मेरे को आंसर बताएंगे, क्योंकि हाइपरटेंशन हो सकता है, हाइपरटेंशन से डेथ हो सकती है, इन्फेक्शन किसी को अगर हो गया उसकी वजह से डेथ हो सकती है, थ्रोम्बोस एम्बोलिज्म हो गया है। थ्रोम्बो एम्बोलिज्म का मतलब समझ रहे हो कि उसके अंदर किसी भी थ्रोम्बस फॉर्म हो चुका है और वो पल्मोनरी एम्बोलिज्म कॉज कर सकता है, हार्ट में जाके फंस सकता है, पल्मोनरी आर्टरीज वेन्स के अंदर फंस सकता है, ताकि उससे क्या हो जाए, सर्कुलेशन जो है वो स्टॉप हो जाता है और डेथ हो जाती है पेशेंट की। तो क्या क्या कारण हो सकते हैं इंडिया के अंदर। अगर मैं आपसे यहाँ पे बात करता हूँ कि जो इन इंडिया की बात करता हूँ, जो प्रेग्नेंट लेडी होती है ना प्यारे बच्चों, वो सबसे ज़्यादा देख क्या देखने को मिलती है, एनीमिक देखने को मिलती है। एनीमिक का मतलब समझते हो कि उसके अंदर जो ब्लड की मात्रा होती है, या फिर हम कह सकते हैं कि हीमोग्लोबिन जो होता है लेस देन अगर आपको 11 ग्राम पर डीएल से देखने को कम मिलता है, 11 ग्राम पर डीएल से देखने को कम मिलता है, तो आप उसको एनीमिया कह सकते हैं। इन प्रेगनेंसी, प्रेगनेंसी में अगर 11 ग्राम पर डीएल से कम देखने को मिलता है ब्लड या हीमोग्लोबिन का लेवल, तो कितना कहना है, क्या कहना है कि सर एनीमिया है। एनीमिया की भी बहुत सारी स्टेजेस होती हैं, वो जब मैं आपको पढ़ाऊंगा तो उनको चीज़ों के बारे में आपको डिटेल में जानना है। सबसे पहली आपको बेसिक चीज़ याद रखनी है कि अगर 11 ग्राम पर डीएल से कम किसी का हीमोग्लोबिन है तो इसका मतलब है कि वो एनीमिक है। तो सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है एनीमिक, एनीमिक मदर यहाँ पे देखने को मिलती हैं इंडिया के अंदर। अब सपोज that कि उसका क्या है कि सर सपोज that कि 10 ग्राम हीमोग्लोबिन है, 10 ग्राम पर डीएल या 8 ग्राम पर डीएल किसी का क्या है, हीमोग्लोबिन है, ठीक है। 8 ग्राम वाला एग्जांपल लेते हैं कि किसी महिला का 8 ग्राम पर डीएल क्या है, हीमोग्लोबिन लेवल है। अब उसका क्या होगी, प्रेगनेंसी होगी, प्रेगनेंसी के बाद डिलीवरी भी होगी कि सर उसकी डिलीवरी कंडक्ट हो रही है और डिलीवरी के अंदर मैंने आपको बताया था जब डिलीवरी होती है तो ब्लड लॉस देखने को मिलता है कि सर यहाँ पे तो ब्लड लॉस देखने को मिलेगा, और जब भी ब्लड लॉस देखने को मिलता है तो क्या कंडीशन देखने को मिलती है कि भैया 8 से भी क्या रह जाएगा, 7 रह सकता है, 6 रह सकता है। आई बात समझ में? नॉर्मल की बात नहीं होगी, नॉर्मल की बात नहीं होगी, यहाँ पे हम एनीमिया की बात कर रहे हैं। अगर किसी महिला का 11 ग्राम पर डीएल से कम हीमोग्लोबिन है तो जब उसकी डिलीवरी कंडक्ट होगी, सपोज that किसी महिला का 8 ग्राम पर डीएल है, है ना, जब उसकी डिलीवरी करवाएंगे तो डिलीवरी के अंदर भी ब्लड लॉस होगा, होगा या नहीं होगा? तो जब ब्लड लॉस होता है तो वो तो नॉर्मल कंडीशन हो गई है, लेकिन अगर किसी महिला को पीपीएच की कंडीशन हो गई, पोस्टपार्टम हेमरेज की कंडीशन हो गई, डिलीवरी के बाद उसको जो ब्लीड होती है, डिलीवरी के बाद जो ब्लीडिंग होती है उसके अंदर भी तो लॉस होगा ब्लड भैया, कि सर बिल्कुल होगा। और उसी का कारण कौन बन जाता है, वो उसी का कारण बनता है डेथ। तो हम कह सकते हैं कि सर हेमरेज, और हेमरेज के अंदर भी पीपीएच का नाम आपको आना चाहिए कि सर हेमरेज के अंदर किसका नाम आना चाहिए, कि सर पीपीएच का नाम आना चाहिए। कभी भी इन्फेक्शन की वजह से इमीडिएटली डेथ नहीं होती है। Hypertension is a not sign of the death, maternal mortality को लीड नहीं करता है। क्या मेरी बात आपको समझ में आ गई है? बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर 5 क्या कहता है कि sir treatment of the breast engorgement include, कि ट्रीटमेंट क्या हो सकता है ब्रेस्ट इंगॉर्जमेंट का, कि सर ट्रीटमेंट क्या हो सकता है। ब्रेस्ट इंगॉर्जमेंट का मतलब होता है कि फीमेल को ऐसे अपने ब्रेस्ट ऐसे देखने को मिलेंगे कि हैवी हैवी हो गए हैं। आगे बात समझ में, तो इनका ट्रीटमेंट क्या होगा? क्या कह रहा है एग्जामिनर, क्या कह रहा है कि support the, support the breast, किससे सपोर्ट करना है कि with the bra and appropriate size, ये आपको अपने साइज की या फिर हम कह सकते हैं कि लेस साइज की, लेस या छोटी साइज की आपको uh, जो है ब्रा पहननी है। ये कह सकता है कि बिल्कुल सही कह रहा है कि आपको क्या करना है, ऐसा कर सकते हो।
कि offer more regular feeding to the baby बिल्कुल करनी है। अगर आपके सपोज that इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है कि अगर किसी फीमेल के ब्रेस्ट के अंदर अगर मिल्क भरा हुआ है तो वो क्या हो जाएगा, वैसे ही आपको एनलार्जमेंट देखने को मिलेगा और एंगॉर्जमेंट इरिटेशन आपको देखने को मिलेगा। अगर आपने इसको <clears throat> बेबी को क्या कर दिया, फीडिंग कर दी, अगर आपने बे-, बेबी को फीड दे दिया इससे, तो क्या हो जाएगा, इसका जो लेवल है वो कम हो जाएगा, और कम हो जाएगा तो आपकी जो इरिटेशन है, एंगॉर्जमेंट है, वो आपको नहीं देखने को मिलेगा। तो रेगुलर फीड करनी है। आगे बात समझ में। अब दूसरी बात क्या करनी है कि अवॉइड द स्क्वीजिंग, आपको दबाना नहीं है ब्रेस्ट को कभी भी। तो आपको ये नहीं है कि रिमेनिंग मिल्क हमारे, अ, सपोज that कि कई कई महिलाएँ क्या करती है कि सपोज that इतना, अ, ट्वेंटी एम एल उसके अंदर क्या है, ट्वेंटी एम एल उसके अंदर क्या है कि ब्रेस्ट मिल्क है। सपोज मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, उसने बेबी को फीड करवाई, अब बेबी के फीड के बाद उसके अंदर पाँच एम एल और बच गया, तो वो क्या करेगी, उसको स्क्वीज करके क्या सोचेगी कि मैं अपने बेबी को और पिला दूँ, स्क्वीज करके दबा के उसको निकालने की कोशिश करेगी। तो आपको ऐसा कतई नहीं करना है, ऐसा करने से इरिटेशन और बढ़ सकती है और जो हमारे, आ, जो सेल्स हैं, जो हमारी रिमेनिंग, जो हमारी सेल्स हैं जो, आ, प्रोडक्शन करती हैं मिल्क का, वो क्या हो सकती हैं, डेड हो सकती हैं। इस चक्कर में आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। आगे बात समझ में। तो all of the D above answer जो है वो क-, करेक्ट आंसर है। अगर किसी ने डी आंसर दिया है तो वो करेक्ट आंसर है। आगे बात समझ में। सिंपल सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको ध्यान में देना है। क्वेश्चन नंबर छह क्या कहता है, The appropriate, uh, the operative procedure in which after the end of 28 weeks fetus delivery is the by abdominal incision. Question की बात सिंपल सिंपल सी भाषा में करी गई है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बताएँगे फटाफट से। द ऑपरेटिव प्रोसीजर, ऐसा कोई ऑपरेशन है, ठीक है, in which after end of 28 week of pregnancy, कि भैया 28 वीक्स के बाद उसको फीटस को डिलीवर करना है एब्डोमिनल इंसीजन लगा के, तो उसको क्या कहेंगे? एब्डोमिनल इंसीजन, नॉर्मल डिलीवरी नहीं कर रहा है यहाँ पे, सिजेरियन सेक्शन की बात कर रहे हैं हम। एब्डोमिनल इंसीजन को क्या कहते हैं कि भैया पेट में चीरा लगाने को सिजेरियन सेक्शन कहते हैं, कि ऑपरेशन से क्या हो रहा है, डिलीवरी हो रहा है। कि तो 28 वीक की क्यों बात करी गई? देखो एक चीज होती है वायबिलिटी पीरियड, इसका क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है एग्जाम के अंदर कि वायबिलिटी पीरियड इंडिया का क्या होता है। इंडिया की मैं अगर बात करता हूं कि सर इंडिया के अंदर जो वायबिलिटी पीरियड है वो 28 वीक्स होता है, इसीलिए यहाँ पे क्वेश्चन के अंदर बात करी गई है। आगे बात समझ में कि वायबिलिटी पीरियड का सिंपल सा मतलब ये है कि 28 वीक के बाद अगर कोई बच्चा पैदा होता है तो हम उसकी जान बचा सकते हैं, उसकी हम जान बचा सकते हैं, ऐसा वायबिलिटी पीरियड कहता है। आगे बात समझ में, अगर <clears throat> मैं आपसे डब्ल्यू एच ओ की डेफिनेशन की बात करूं, डब्ल्यू एच ओ क्या कहता है कि 24 वीक के बाद अगर कोई बच्चा पैदा होता है तो, तो भी हम उसकी जान बचा सकते हैं। डब्ल्यू एच ओ कहता है, ये डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग डेफिनेशन। आगे बात समझ में, लेकिन हम, हम कह सकते हैं कि सर यूएस जो, अ, हम कह सकते हैं कि जो हाई लेवल की जो बुक्स वगैरह हैं यूएस के अंदर जो हम बात कर सकते हैं कि वो कहते हैं कि सर हमारे यहाँ वायबिलिटी पीरियड कितना है कि 20 वीक्स है, अगर 20 वीक्स का बच्चा भी हमारे यहाँ पैदा होता है तो हम उसकी जान बचा सकते हैं। मतलब हम कुल मिला के बात ये है कि इंट्रा यूट्राइन लाइफ में अगर बच्चा जैसे आ, हम कह सकते हैं कि एक्स्ट्रा यूट्राइन लाइफ के अंदर बच्चा अगर पैदा होता है 28 वीक में तो वो सर्वाइव कर सकता है, 24 वीक में कर सकता है डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग, और हम यूएस की बात करें तो 20 वीक्स के अकॉर्डिंग कर सकता है। आगे बात समझ में, चलिए अब मैं यहाँ पे हिस्टेरेक्टमी की बात करता हूँ। हिस्टेरेक्टमी का मतलब तो आप सभी को पता होगा कि रिमूवल ऑफ यूट्रस, कि यूट्रस को निकाल देना। एक्टमी का मतलब क्या होता है? रिमूवल होता है प्यारे बच्चों। एक्टमी यहाँ पे आपको कहीं पे भी देखने को मिले, इसका मतलब क्या होता है? एक्टमी वर्ड आपको अगर देखने को मिलता है तो उसका मतलब होता है, क्या होता है? रिमूवल ऑफ, रिमूवल होता है। तो अब हिस्ट्रो का मतलब होता है यूट्रस, तो रिमूवल ऑफ यूट्रस, कि यूट्रस को निकाल देना ही क्या कहलाता है? हिस्टेरेक्टमी कहलाती है। कि सर एपिजियोटमी क्या होती है? कि सर एपिजियोटमी का मतलब मैंने आपको पिछली क्लास के अंदर बताया था बच्चों कि सर एपिजियोटमी का मतलब होता है कट या इंसीजन लगाना, इंसीजन मेड ड्यूरिंग डिलीवरी, कि भैया डिलीवरी चल रही है, लेबर चल रहा है, फीमेल का, फीमेल का जो हेड ऑफ द फीटस है उसको बाहर निकालना है, लेकिन उसकी जो वजाइना का हॉल है वो कैसा है, वो छोटा है, और उसके अंदर हमें कट लगाना पड़ता है, और कहाँ लगाते हैं? पेरिनियम के अंदर कट लगाते हैं, और उसी को कहते हैं एपिजियोटमी कहते हैं। देखिए मैं आपको एक डायग्राम बना के दिखाता हूँ इस बात को, यहाँ पे एक डायग्राम बना के मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैं आपसे एक बात करता हूँ कि भैया ये हमारा क्या है कि सर ये तो हमारा है वजाइनल, वजाइना है, ठीक है। यहाँ पे हमारा क्या होता है कि सर वजाइनल ओपनिंग होती है, यहाँ पे यूरेथ्रल होता है, ये हमारी वजाइनल ओपनिंग है, और यहाँ पे ये हमारी एनल ओपनिंग है, यहाँ पे हमारी ये एनल ओपनिंग है, ये वजाइनल ओपनिंग है, ये यूरेथ्रल ओपनिंग है। आगे बात समझ में। तो अगर मैं आपसे कहूँ कि सर ये वाला जो पार्ट होता है, ये वाला जो पार्ट होता है जो मैंने रेड से बनाया है, इसको कहते हैं पेरिनियम। इस वाले पार्ट को वजाइनल ओपनिंग से लेके एनल ओपनिंग तक का जो पार्ट होता है उसको कहते हैं पेरिनियम, और पेरिनियम पे कट जब हम लगाते हैं उसको कहते हैं एपिजियोटमी। और ये भी कितने टाइप की होती है प्यारे बच्चों, ये भी बहुत सारे टाइप की होती है, मैं आपको बता देता हूं कैसे कैसे होती है। अगर मैंने ये कट ऐसे लगाया तो इसको बोला मीडियोलेटरल, अगर मैंने इसको कट लगाया सीधा लेके इधर कर दिया तो उसको बोलते हैं मीडियोलेटरल। आगे बात समझ में। अगर मैंने इसको सीधा के सीधा ले गया तो उसको बोल दिया मिड लाइन। आगे बात समझ में। तो कुछ ऐसे टाइप के इंसिजन्स लगाए जाते हैं उसको कहते हैं एपिजियोटमी। आगे बात समझ में। सर क्रेनियोटॉमी क्या होती है कि सर खोपड़ी को खोल देना, स्कल को खोल देना क्या कहलाता है? क्रेनियोटॉमी कहलाती है। आगे बात समझ में। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन आपकी स्क्रीन पर क्या कहता है देखें कि which of the following which of the following perinatal infectious disease, कौन सी ऐसी फॉलोइंग डिजीज है जो कि infectious disease highest risk fetal infection in the first trimester, कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर के अंदर ऐसी कौन सी डिजीज है जो कि फीटल के अंदर इन्फेक्शन कॉज कर सकती है, उसके बारे में क्वेश्चन पूछा गया है। सिंपल सिंपल सा आंसर है, मैंने आपको बताया हुआ है, मैंने इसका फुल लेक्चर भी लिया हुआ है कि हम कौन-कौन से इम्यूनाइजेशन हम पेशेंट को दे सकते हैं। आगे बात समझ में तो बताएंगे फटाफट से। देखो इस स्पेशली फर्स्ट ट्राइमेस्टर के अंदर ही क्यों बताया गया है, बताएंगे फटाफट से। तो जो कि जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर होता है, फर्स्ट ट्राइमेस्टर की मैं आपसे बात करूं तो हमारा thirteen weeks plus seven days का होता है। Thirteen weeks thirteen weeks plus seven days का जो पीरियड होता है उसको हम कहते हैं, उसको हम कहते हैं फर्स्ट ट्राइमेस्टर। और एक पीरियड और होता है इन फर्स्ट ट्राइमेस्टर के अंदर हम क्या करते हैं कि जो एट वीक्स तक का समय होता है, एट वीक्स तक का जो समय होता है उसको कहते हैं टेराटोजेनिक पीरियड, टेराटोजेनिक पीरियड कहते हैं। अब टेराटोजेनिक पीरियड के बारे में आप सभी को पता होगा, हंड्रेड परसेंट पता होगा बच्चों, अगर नहीं पता है तो ध्यान सुनेंगे। टेराटोजेनिक पीरियड का मतलब होता है कि उस पीरियड के अंदर किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन फीटस को लग सकता है। अगर कोई भी कंडीशन अगर बिगड़ती है तो वो उस पीरियड के अंदर ही बिगड़ती है। आगे बात समझ में, तो teratogenic period is the most, हम कह सकते हैं कि मोस्ट कॉमन पीरियड की इन्फेक्शन बच्चे को लगने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो वो एट वीक तक का जो समय होता है ना प्यारे बच्चों, उसको कहते हैं, उसको कहते हैं टेराटोजेनिक पीरियड। और एट वीक तक के टेराटोजेनिक पीरियड को हम कह सकते हैं एम्ब्रियोजेनिक पीरियड। भैया हमने क्या कहा, हमने क्या कहा कि सर दो वीक से जीरो से दो वीक तक का जो बच्चा होता है उसको कहते हैं जाइगोट, उसको कहते हैं, देखो यहां लिख देता हूं मैं आपको कि सर जीरो से दो वीक तक का जो बच्चा होता है उसको कहते हैं जाइगोट। आई बात समझ में कि सर दो वीक से एट वीक तक का जो बच्चा होता है उसको कहते हैं एम्ब्रियो। ये किसी को नहीं बताओ तो लिख लेना प्लीज। अगर मैं आपसे बात करूं कि सर नाइन वीक से लेके और हम कह सकते हैं लेबर तक का जो बच्चा होता है, डिलीवरी तक का जो बच्चा होता है, होल प्रेगनेंसी में जो बच्चा होता है उसको कहते हैं फीटस। इन तीनों चीजों के बारे में क्वेश्चंस पूछे गए हैं भर भर के, तो आपको इनको भी ध्यान रखना है। जो एम्ब्रियो वाला पीरियड होता है वो मोस्ट टेराटोजेनिक पीरियड होता है और फर्स्ट ट्राइमेस्टर के अंदर देखा जाता है। तो क्वेश्चन यही पूछा गया है कि सर फर्स्ट ट्राइमेस्टर के अंदर हमें कौन सा ऐसा इन्फेक्शन है जो फीटल को कॉज कर सकता है। देखो हमें क्या करना है कि जो अगर आपको क्या करना है, सबसे पहली बात तो मैं आपको एक थोड़ा सा सिंपल सा आंसर आपको बताना चाहता हूं कि जो मोस्ट देखने को मिल सकता है वो कौन सा है, रुबेला इन्फेक्शन है। रुबेला जो इन्फेक्शन होता है ना प्यारे बच्चों, वो मोस्ट कॉमन देखा जा सकता है फर्स्ट ट्राइमेस्टर के अंदर। इसीलिए हम क्या करते हैं, <clears throat> इसीलिए हम क्या करते हैं कि भैया प्रेगनेंसी से पहले हम क्या करते हैं, रुबेला की वैक्सीन लगवा देते हैं। किसको? उस फीमेल को। उस फीमेल को प्रेगनेंसी से पहले ही हम क्या कर देते हैं, रुबेला की वैक्सीन लगवा देते हैं। और रुबेला की वैक्सीन लगा के उसको कहना है कि सर वन मंथ तक आपको क्या नहीं होना है, कंसेप्शन नहीं करना है, आपको प्रेग्नेंट नहीं होना है एक महीने तक। क्योंकि रुबेला जो होती है वो कैसी वैक्सीन होती है प्यारे बच्चों, वो होती है लाइव वैक्सीन होती है। लाइव वैक्सीन का मतलब समझते हो? लाइव वैक्सीन का मतलब होता है कि हम उसके अंदर जिंदा बैक्टीरिया डाल रहे हैं, जिंदा बैक्टीरिया डाल रहे हैं। आगे बात समझ में। और एक बात और मैं आपको खास बात बता देता हूँ कि लाइव जो वैक्सीन्स होती हैं वो कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होती हैं किसके अंदर, कि सर प्रेगनेंसी के अंदर कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होती हैं। क्योंकि प्रेगनेंसी में अगर ऐसी वैक्सीन्स को आप देते हो तो उसके अंदर क्या हो सकते हैं, फीटल के अंदर जाने के चांसेस हो सकते हैं, फीटल को रिग्रेट करने के चांसेस हो सकते हैं, डैमेज करने के चांसेस हो सकते हैं। आगे बात समझ में। तो इसीलिए हम क्या करते हैं कि लाइव वैक्सीन्स को कॉन्ट्रा इंडिकेटेड रखा गया है किसके अंदर, प्रेगनेंसी के अंदर। और जितनी भी किल्ड वैक्सीन्स हैं, किल्ड वैक्सीन्स को इंडिकेशन बताया गया है या फिर हम कह सकते हैं मे बी गिवन। आई बात समझ में कि किल्ड वैक्सीन्स को हम दे सकते हैं लेकिन लाइव वैक्सीन्स को हम नहीं दे सकते हैं। अब जो किल्ड वैक्सीन्स की मैं आपसे बात कर रहा हूँ वो कौन-कौन सी ऐसी वैक्सीन्स होती हैं जिनको हम दे सकते हैं, तो यहाँ पे लिखेंगे, मैं आपको एक यहाँ पे लिखा देता हूँ, चलो यहीं पे लिख लो, ऐसे काम करो। देखो अब मैं आपको यहाँ लिखा देता हूँ कि एब्सोल्यूट गिवन हम दे सकते हैं, मतलब कि वैक्सीन्स यूज्ड इन प्रेगनेंसी ऐसे लिखेंगे, है ना, और एब्सोल्यूट कॉन्ट्राइंडिकेटेड इन प्रेगनेंसी। ठीक है, ये दोनों बातों के बारे में लिख देते हैं। चलो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि हेपेटाइटिस की वैक्सीन आप दे सकते हो, इन्फ्लुएंजा आप दे सकते हो, टिटेनस आप दे सकते हो और रेबीज की वैक्सीन आप दे सकते हो। तो ये जो वैक्सीन्स होती हैं ये किल्ड वैक्सीन्स के टाइप में आती हैं, ये वैक्सीन्स आप यूज कर सकते हो प्रेगनेंसी के अंदर। अब आपको कौन-कौन सी नहीं देनी है कि भैया एमएमआर की वैक्सीन नहीं देनी है, बीसीजी की नहीं देनी है, रेबीज की, सॉरी रुबेला की आपको नहीं देनी है। आगे बात समझ में। तो ये जो सारी वैक्सीन्स हैं वो क्या होती हैं, लाइव वैक्सीन्स और ऑल लाइव वैक्सीन्स। आगे बात समझ में।
क्वेश्चन पूछा जाता है, इन्हीं इन्हीं क्वेश्चन में अंदर पूछा पूछा जाता है, कोई इनसे बाहर नहीं आता है। आगे बात समझ में, मीजल्स मम्स रुबेला एमएमआर का मतलब होता है मीजल्स मम्स और रुबेला, इनकी वैक्सीन को हमें नहीं देना है, बीसीजी की वैक्सीन को नहीं देना है, रुबेला की वैक्सीन को नहीं देना है। आगे बात समझ में, चलिए question number eight, question number eight क्या कहता है, एलएमपी के रिगार्डिंग क्वेश्चन है कि एक वुमेन है जिसकी एलएमपी है, एलएमपी का मतलब होता है last menstrual period, last menstrual period. आगे बात समझ में, तो एक अप्रैल 2016 है। Then EDD, EDD का मतलब क्या होता है, एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी। ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपसे फुल फॉर्म के, ध्यान रखना कि डिलीवरी की डेट क्या हो सके। हम क्या करते हैं कि हम भैया, इसका मतलब क्या है कि हम किसी भी महिला की अगर हमें एलएमपी पता होती है, अगर हमें किसी महिला की एलएमपी पता होती है तो हम उसकी क्या कर सकते हैं, ईडीडी हम निकाल सकते हैं, उसकी डिलीवरी कब होगी उसको हम निकाल सकते हैं प्यारे बच्चों। अब यहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं कि एक महिला की जो एलएमपी है वो कितनी दी गई है भैया, एक अप्रैल दी गई है, एक अप्रैल 2016 दी गई है, एक अप्रैल 2016 दी गई है। इसको निकालने का एक फॉर्मूला होता है, मैं आपको बता देता हूँ कि एलएमपी से आपको देखो LMP plus nine months plus seven days आपको करनी है। ये बेस्ट फॉर्मूला होता है किसी भी प्रेगनेंसी को निकालने के लिए, किसी भी ईडीडी को निकालने के लिए बेस्ट फॉर्मूला है। अब मुझे यहाँ पे आप कैलकुलेट करके दिखाएंगे कि कैसे कैसे देखने को मिलती है। सबसे पहली हमने बात करी कि सर एलएमपी है एक अप्रैल 2016, एक अप्रैल 2016 की एलएमपी डेट दे रखी है। सिंपल सी मैं आपसे बात करूंगा सिंपल सिंपल भाषा में, तो हमने बात करनी है कि सर <clears throat> अप्रैल की बात करेंगे कि सर अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, दिसंबर नौ महीने हो चुके हैं। तो भैया दिसंबर का मतलब यहाँ पे एक अप्रैल की बात करिए तो दिसंबर के बाद कितना आता है, दिसंबर के बाद जनवरी आएगा, तो एक जनवरी, एक जनवरी को लेके क्या हो जाएंगे, इसको नौ महीने हो जाएंगे, ठीक है। एक जनवरी को लेके इसको नौ महीने हो गए, और प्लस कितने करने हैं, सेवन डेज करने हैं, तो कितना हो गया कि भैया आठ जनवरी हो गया। आंसर हमारा कितना आ गया, आठ जनवरी हो गया, ठीक है। अब आठ जनवरी ढूंढो इसमें कहाँ है सर, ये तो गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, तो आठ जनवरी दो क्वेश्चंस के अंदर दिया हुआ है, दो आंसरों के अंदर दिया हुआ है आठ जनवरी। अब अब अपना क्वेश्चन वापस देखो कि सर हमें 2016 की बात करी गई है, 2016 में तो कैसे, आ, 2016 में तो कैसे डिलीवरी हो सकती है कि सर बिल्कुल नहीं हो सकती है, सत्रह ही तो आएगी। आने वाली जो साल होगी जनवरी की वो कैसी होगी, सत्रह की साल होगी, तो आठ जनवरी 2017 को आपको आपकी डिलीवरी की डेट देखने को मिल सकती है। और ऐसा एग्जैक्ट नहीं होती है, लेकिन हम बता सकते हैं कि सेवन डेज प्लस माइनस हो सकता है।
या तो सेवन डेज पहले हो सकती है या सेवन डेज बाद हो सकती है। आगे बात समझ में, क्लियर कट बात है। इस फॉर्मूले को लिख लेना, ये फॉर्मूला बेस्ट फॉर्मूला है किसी भी डेट को निकालने के लिए। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कहता है, during the induction of labour, during the induction of labour a woman should be observe carefully for the signs. अब देखो इंडक्शन ऑफ लेबर का मतलब होता है, इंडक्शन का मतलब होता है कि हम इंड्यूस करवा रहे हैं, हम, हम खुद करवा रहे हैं, पेशेंट को जरूरत नहीं है, पेशेंट को कोई भी कुछ नहीं आया है, पेशेंट को कोई भी, आ, पेन नहीं हुआ है, लेकिन हमें जरूरत है किसी भी कारण बस से हम करवा सकते हैं इंडक्शन ऑफ लेबर। जब मैं आपको इस टॉपिक के बारे में पढ़ाऊंगा तो और डिटेल में आपको समझ में आ जाएगा। सिंपल सिंपल सी बात, आपको बेसिक क्वेश्चन यहाँ से समझना है कि इंडक्शन ऑफ लेबर का मतलब होता है कि हमने खुद ने इंड्यूस करवा रहे हैं इसको। तो जब इंड्यूस करवा रहे हैं तो हमें किस चीज़ का ध्यान रखना होता है। जब हम इंड्यूस करवाएंगे तो हम क्या देंगे बच्चों, ऑक्सीटोसिन देंगे पेशेंट को, ताकि उसको क्या हो जाए, ताकि उसको कॉन्ट्रेक्शंस हो जाए। कॉन्ट्रेक्शंस आएंगे तो पेन देखने को मिलेगा और पेन होगा तो हम डिलीवरी करवा सकते हैं। कॉन्ट्रेक्शंस जब होते हैं तो सेपरेट होने के चांसेस होते हैं। अब जब हमने अगर हाई डोज दे दी, हमने अगर हाई डोज दे दी तो क्या चांसेस होते हैं, मैंने आपको बताया था शुरू के क्वेश्चन में कि इसके जो कॉन्ट्रेक्शंस की रेट है वो बढ़ जाएगी। जब कॉन्ट्रेक्शंस की रेट बढ़ जाती है, और नॉर्मल जो ड्यूरेशन, ड्यूरेशन थी वो कितनी थी, तीस से चालीस सेकंड थी। एक कॉन्ट्रेक्शन तीस से चालीस सेकंड आता है। अगर इसकी रेट बढ़ जाती है, आपने डोज दे दी, अगर नब्बे सेकंड से ज़्यादा हो गई तो उसको कहते हैं यूट्राइन टिटेनी, कहते हैं या नहीं कहते हैं? तो यूट्राइन टिटेनी का ही आपको सबसे ज़्यादा ध्यान रखना होता है कि आपको <coughs> उसी मात्रा में लेवल देना होता है कि यूट्राइन टिटेनी ना हो जाए। तो आपको सबसे पहला क्या ध्यान रखना है कि यूट्राइन टिटेनी का आपको ध्यान रखना होता है, क्योंकि यहाँ पे हाइपोग्लाइसीमिया तो बच्चे को, आ, मदर को हो सकता है, इसको बड़ी बात नहीं होती है। तो ये कॉर्ड प्रोलैप्स वाली बात यहाँ पे भी नहीं होगी। आगे बात समझ में। क्वेश्चन नंबर टेन, आखिरी क्वेश्चन हमारे, आ, क्लास का क्या कहता है, ध्यान से सुनेंगे। Secretions from mother's breast, from mother's breast following delivery called. Delivery के बाद होने वाला सीक्रेशन कहाँ से सीक्रेशन हो रहा है, मदर की ब्रेस्ट से हो रहा है, तो उसको कहते हैं, उसको कहते हैं कोलेस्ट्रम, उसको कहते हैं प्यारे बच्चों कोलेस्ट्रम। आगे बात समझ में कि सर लोक, लोकिया क्या होता है कि सर डिलीवरी के बाद, delivery after delivery, after delivery vaginal secretions is called lochia. आई बात समझ में कि वजाइनल सीक्रेशंस का हो जाना किसके बाद, किसके बाद, डिलीवरी के बाद जो सीक्रेशंस हमारी वजाइना से देखने को मिलते हैं उसको कहते हैं लोकिया। अब लोकिया जो होता है प्यारे बच्चों कितने दिन तक देखने को मिलता है कि डिलीवरी वाले जीरो दिन से देखे और चौदह दिन तक होता है। अगर मैं आपसे बात करूं कि मैक्सिमम कितने दिन तक हो सकता है कि ट्वेंटी वन डेज तक हो सकता है। आगे बात समझ में, ये बात समझ में आई कि सर कितने टाइप का होता है कि सर तीन टाइप का होता है। एक होता है लोकिया रुब्रा, सबसे पहला होता है लोकिया रुब्रा होता है। लोकिया रुब्रा जो होता है वो रेड इन कलर होता है। रेड कलर का क्यों होता है? रेड कलर का आरबीसी की वजह से होता है, क्योंकि इसके अंदर रेड ब्लड सेल पाई जाती हैं, इसीलिए रेड कलर का होता है। और कितने दिन तक देखने को मिलता है कि सर एक से चार दिन तक देखने को मिलता है। जो पहले एक से चार दिन होंगे उसमें आपको लोकिया रुब्रा देखने को मिलेगा। आगे बात समझ में। दूसरा जो होता है वो कौन सा होता है कि सर लोकिया सिरोसा होता है। सिरोसा का मतलब, सिरोसा कैसे कलर, सीरस जो फ्लूइड होता है वो कैसा होता है? वो येलो कलर का होता है। और येलो कलर किसकी वजह से होता है सर? डब्ल्यू बी सी की वजह से होता है। होता है नहीं होता है? कितने दिन पे देखने को मिलेगा कि सर पांच से नौ दिन पे देखने को मिलता है। पांच से नौ दिन तक जो होगा वो येलो कलर आपको देखने को मिलेगा, उसको कहते हैं लोकिया सिरोसा। नंबर थर्ड की मैं आपसे बात करूं, दूसरा नंबर कौन सा होता है कि सर लोकिया अल्वा होता है। लोकिया अल्वा, लोकिया अल्वा कैसे होता है कि सर व्हाइट कलर का होता है, कि सर व्हाइट इन कलर होता है। और क्यों होता है? क्योंकि इसके अंदर डेसीडुअल सेल्स पाई जाती हैं। डेसीडुअल सेल की वजह से कैसा होता है? लोकिया अल्वा होता है। आगे बात समझ में। अगर मैंने यहाँ से आपसे बात करनी है कितने दिन तक देखने को मिलता है कि सर दस से चौदह दिन तक देखने को मिलता है, मतलब कि दसवें और चौदहवें दिन तक ये देखने को मिलेगा। इन तीनों के बारे में क्वेश्चन समझ में आ गया, इसका यहाँ पे कोई मतलब नहीं है। अगर मैं आपसे यहाँ पे बात करूँ ल्यूको, ल्यूकोरिया, ल्यूकोरिया का मतलब होता है कि वेजाइनल सिक्रेशंस का होना ल्यूकोरिया कहलाता है। आगे बात समझ में, क्या मेरी बात आप तक पहुंच गई है, समझ में आ गई है प्यारे बच्चों? हमारी आज की क्लास जो हुई कुछ ओबीजी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में मैंने आपको बताया है। अगर क्लास पसंद आई हो तो please like share and subscribe करिएगा हमारे चैनल को, ताकि हमें और आपको दोनों को मोटिवेशन मिलता रहे और आप सभी को अच्छा कंटेंट मिले, ताकि आप अपने ड्रीम जॉब को जल्दी से जल्दी हासिल कर सकें। थैंक यू सो मच। पढ़ते रहें और बढ़ते रहें।